हे गाईज आज के इस वीडियो में अपने बात करेंगे MI A1, Asus Zenfone Max Pro, M1 और M2 के बारें दोस्तो इन तीनोई फोन के अंदर Android Pie का अपडेट मिल चुका है दोस्तो और इस अपडेट के बाद दोस्तो इन तीनोई फोन में काफी सारी बग्स देखने को मिली दोस्तो उसमें से एक बग्स यह है कि किसी किसी के नेटवर्क पर HD या फिर वो लाइट शो नहीं हो रहा है दोस्तो तो दोस्तो इस प्रब्लम को कैसे आप सोल कर सकते हैं वही बताने वाला हूं इस वीडियो के अंदर तो वीडियो को सुरू से अन तक जरूर देखें हेलो दोस्तो आप सभी कि दोस्तो पनाएगे मेरी मोबाल स्क्रीन के उपर और सबसे पहले दोस्तो आपको बता देना चाता हूं मैं यह जो सेटिंग बताने जा रहा हूं वो सेटिंग लगपक सभी फोन में वर्क करती हैं पर दोस्तो हो सकता है किसी किसी फोन के अंदर वर्क नहीं करती हैं तो द सकते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है आपको जाना है सेटिंग के अंदर सेटिंग के अंदर जाने के बाद दोस्तों आपको एक ओप्शन दिखाए देगा सबसे पहले नेटवर्क एंट इंटरनेट इस पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर mobile network के सारे option दिखाए देंगे, उसमें आपको एक advance दिखाए देगा, इस पर click करना है, click करने के बाद दोस्तों, आपके सामने एक option और दिखाए देगा, 4G light mode वाला, इस पर click करना है, इसको एक बार आपको on off करना है, on off करके दोस्तों, अगर आपके यहाँ वो max pro m1 है, आपके पास दोस्तों, तो आप अगर इस phone को reboot करते हैं, reboot करते हैं, तो दोस्तों इसमें आपको second sim के अंदर network नहीं मिलते हैं, वापिस automatically, आपने कहीं बार देखा होगा, दोस्तों, कहीं सारे users ने मेरे को बताया हैं, कि iasus Zenfone max pro m1 के अंदर, second sim के अंदर, जब network नहीं मिलते हैं, तो दोस्तों, आपको जाना है setting के अंदर वापिस, और दोस्तों, आपको advanced के अंदर जागे, यहाँ पर network type लिखा होगा दोस्तों, तो यहाँ पर click करना है, click करने के बाद आपको एक बाद यहाँ पर 2G, 3G करने के बाद आपको वापिस 2G, 3G, 4G पर click कर लेना है, तो ऐसे करके आपके फोन में automatically वापिस यहाँ पर network शो होने लग जाएंगे, तो दोस्तों, इस परकार से आप अपने फोन के अंदर HD या फिर वो लाइट या फिर वाल्टी शो करवा सकते हैं, अपने फोन के अंदर दोस्तों, तो बस दोस्तों, आज के वीडियो